हिमाचल परदेश के शिम्ला जिला के रामपूर बुशर में 15 दिसंबर को वर्ल्ड प्रोफेशनल एम एम चेंपिन्शिप का आयोजन किया जा रहा है इसमें अमेरिका, अफगानिस्तान, ब्राजिल, थाइलेंड, रशिया से रेसलर हिसाल ले रहे है इस खेल को प्रोफेशनल एम एम एच चेंपिन्शिप का आयोजन किया जा रहा है इसमें अमेरिका, अफगानिस्तान, ब्राजिल, थाइलेंड, रशिया से रेसलर हिसा लेंगे इस खेल को प्रोफेशनल एम एम एच चेंपिन्शिप का आयोजन किया जा रहा है यूफ़ाई इंटरनेशनल मिक्स मार्सल आर्ट एशोशेशन के अधिक्ष एबम परवंद निदेशिक भूपेश ने रामपूर में पत्रकर बाता के दारान दी उन्होंने कहा कि इसके तैयारियों को लेकर आयोजन समिती का भी गटन किया गया है मास्टर पूपेश ने बताया कि इस चैंपिंशिप में 10 फाइट होंगे और 20 फाइटर उन्होंने बताया कि इस चैंपिंशिप के आयोजन का मकसद यूवाओं को नशा सी दूर करना है इसलिए हम फिर तो इंडिया फिर का नारा दिया गया उन्होंने बताये कि युवाओं में नशा बढ़ता जा रहा है, युवाओं में खेलों के प्रती, उत्सा बढ़ाने के लिए अंदर रास्ति इस तरका ये आयोचिन किया जा रहा है और पर ग्रेट खली जी आएंगे युवाओं की होसला अफजाई के लिए अतुर टंडन आयोचिन समीती के प्रवक्ता ने बताया कि हम फिट तो इंडिया फिट तीम को लेकर इस चेंपिन्शिप को कराया जा रहा है इसमें खास बात ये है कि जहां अंतर रास्ति स्तर के मिक्स अमासर आर्ट के खिलाडी मैदान में होंगे बहीं इस प्रत्योकता में हिमाचिल के दो इूबा जिन में एक शिमला जिला की रामपुर उपमंडल की नंकडी से कपीर देब एक मंडी जिला के चत्री से शाहिल राणा होंगे इस दोरान अतुटर्णने ने बताया कि यहां के लोगों ने खासकर रिवाओं के लिए एक प्रीना दैक परियास होगा कि उन्हें आंते रास्टी स्तर के खिलाड़ियों को देखकर खेल भावने तयार होगी यह जो यूफल जो हमारी अल्टिमेट फाइटिंग लीग है इसका जो इवेंट रामपुर में कराया जा रहा है 15 दिसंबर को उसको करवाने की पेचे हमारा मोटीब बहुत इसपश्ट और बहुत ही साफ है कि जो हमारे क्षेतर का युवा है वो नशे को छोड़ करके वो अपने आपको फिटनेस की उर ले करके जाए क्योंकि हम फिट तभी तो इंडिया हिट और इसके लिए हम लोगों ने कुछ इंटरनेशनल फाइटर के साथ अपने कुछ शेत्रिय फाइटर को भी लड़वाने का फैसला किया है जिसमें एक फाइटर नंखडी शेतर से है और दूसरे फाइटर चत्रिक शेतर से है और इसका सबसे बड़ा बेनेफिट जो युवाओं को मिलेगा वो ये मिलेगा कि युवा अपने आपको उस जगा महसूस कर पाएंगे क्योंकि इंटरनेशनल फाइटर के साथ लड़ने के लिए बहुत होसले के ज़रत होती है और अगर हमारे एक शेतरी फाइटर लड़ेंगे उनके साथ तो उनको कहीं न कहीं ऐसा लगेगा कि हम भी आने वाले टाइम में फ्यूचर में अपने आपको ऐसा बना सकते हैं